किसी ने क्या खूब कहा है जल ही जीवन है लेकिन अगर जल दूशित हो जाए तो जीवन भी दुखदाई हो जाए ऐसा ही कुछ हमने बहुत साल पहले यूपी के कुछ गाउं में देखा जहां हैंडपम्प तो था लेकिन साफ और स्वच पानी नहीं था ग्रामियर क्षेत्रों में हैंडपम्प के स्वच्छता सर्वे के दौरान ये पाया गया कि कई जगा हैंडपम्प तूटा हुआ था हैंडपम्प का चबूतरा ठीक नहीं बना था सैनेटरी सील और फांडीशन ब्लॉक नहीं था जिस वज़े से पीने का पानी दूशित हो रहा था और लोग जाने अंजाने में वही प्रदूशित पानी पी रहे थे स्वस्त जीवन के लिए स्वच पेजल का होना बहुत जरूरी है और उसके लिए सबसे पहला और जरूरी कदम है हैंडपम्प की सही स्थापना आईए हम आपको इस कड़ी के एक एहम किरदार हमारे जेई श्री दुलारे खास साब से मिलवाते हैं Howland राष्ट्रु भरेश्टर्य योजना चंद बन राश्ट्री गर्मिन फेजल योजना के अंदरगत लगा जाते हैं जिस से घरामनों को भात की सब्से는 क्या हम इस प्रक्राय को देख सकते हैं खास ब् refreshed i गान का लगना है इसका निरणय को लेता है काम तो तकनीकी तोडर से तक्ठी कि तर्शाय दौया थिर्फ हम को चैन कर दिया गैंद करके धिया जा जाता है जो जलिश तरह से अंहुदन हो गा टा उसके बाद तो चीन की अगरे जोड़ा schwierig आरीiction अगर आप को एक गलत चैन किया हुआ हैंड पप का दिखा व्दhouses के रहें खान-साब ये स्थान कैसे غलत है? ये जर नशर, नाली की बरावर में है नेचे, हिसे फ़ॉंडिशिंग नीचे इक पानी दूस्ट्व है ये जो पानी जा रहा इसे पानी दूस्ट हो रहा तो खानसाब, लोगों को क्या करना चाहिए पर? लोगों यह चाहिए कि यहां कपड़े ना दोएं, अब इनमें कपड़े दोएं तो साबून का पानी सरे यह फैला हुआ इस से पानी दूशित हो रहा है आज पास के लोगों की जिम्माधारी बन्ती कि इसको सास उत्र हैं ना नहि cracked, जानवरों को कपड़े ना दोएं इसके सास सफाय रखे रखे ने एव्यों ना भॉहें हमारी सब की जिम्माधारी आज पास के लोगों की हैंट-पं इड़क्रए रहुड़त तो देखा आपने hand pump की सफाई कितनी जरूरी है खान साथ किया आप हमें कोई सही स्थल चैन का नमोना भी दिखा सेथे हैं? यह सर देखा हूँ, आईए सर आई इंगराज जी, आपकी में अपने ग्रांट ग्रांट और ग्रांट सिट्रीच साफ से मलाकाइट कराएं जी, दुमिश्कार प्रदान जी, कैसे हैं आप लोग प्रदान जी, आप ये hand pump लगाने का सिथान कैसे सुनिश्चित करते हैं? इस्थल चैन करते हैं इक बात का दिहान रखते हैं कि नल के बराबर में कोई नाला नहों, कोई तालाब नहों, भूली का गड़ा नहों, जिससे गंदा पानी सेनेट रिसील के या कहीं से भी नल के अंदर ना जाए तो खान साब ये बोरिंग का काम चल रहा है खान साब ये बोरिंग होने के बाद क्या सामधानी बरतनी चाहिए? सबसे पहले सेनेटरी सील का होना बहुत जरूँज है वो क्या होता है सेनेटरी सील? ये लोरिंग होने के बाद जो पाइप और जमीन के बीच में गैब रहता हुआ तो तीन मीटर तक मसाला डाल करके बजरी इसमें थोग जी आती है ताके पाइप हिल भी ना पाए और जो इदरोदरका को पानी दूसरी ना तो ये था हमारा पहला चरन आईए हम आपको अब दूसरे चरन के और ले चलते हैं अच्छा पुना है लीग किर आप से मुलगा करते हैं अच्छा लेवल से लगभग 3 मीटर डैप में इंपरिवियस सोयल से हमें उसको जो है सील करना होता है ये सीलिंग का काम करता है 50 परसेंट हमारे पोलिशन को ये कंट्रोल करता है करें आई अब हम आपको हैंट पर की स्थाफना के दूसरे चरन फांडेशन ब्लॉक की निर्मान प्रकिर आ के बारे में बताते हैं आई हम आपको मिलवाते हैं हमारे मिस्त्री श्री राज बीर सिंग जी से नमस्कार मिस्त्री जी ये जो यह तीन लगें में क्या इनका क्या काम होता है यह काम है साथ इसे मजबूत आए के हिलने के लिए जमा के रखते हैं तो इनकी कोई दिशा होनी चाहिए या किसी भी तरीके से लगा देते हैं हाँ सही तरह का यह है साथ के तरफ तूपैद और टॉटी की तरफ एक पैद क्योंकि हती के तरफ जूर उनकी तरप कौध जाता और 40 संटीवीटर कहर होता जाए मुनें तो उसके बाद क्या करते हैं मजबूत बनाने के लिए जोड़ी डालते हैं मसाला डालते हैं अचा अचा रोडी डालें आप इसमें उसके म Agran दा लगिए मजबूत हो जा फिर इसके बाद स्को बंद कर देत दंद रर देते हैं इसको क्या बोलते हैं सर इसे फॉंडेशन बिलोग बोलते हैं तो देखा आपने ये था फाउंडेशन ब्लोग बनाने का सही तरीका अब हम अगले चरण यानि चबूतरा बनाने की प्रिक्रिया को देखते हैं मिस्त्री जी ये क्या बना रहा हैं गोलाई चबूतरी के लिए जा रही है इसका कोई साइज भी होता है साइज होता है एक मीटर पिचाशी सेंटी मीटा रहा है अच्छा और इसमें आप क्या भरते हैं इसमें साब रोड़ी भरंगे रोड़ी के बाद फिर मसाला भरा जाएगा मसाले के बाद फिर घुलाई होगी घुलाई होने के बाद हमारी तया है तो मिस्त्री जी अब हम क्या करेंगे जब उत्रे को उपार और पास हीटे लगांगे और इसे पक्का करंगे जो क्या गंदा पानी अंतर नहीं आ सकाए अच्छा आईए मैं करके दिखाता हूं हाँ दिखाएए मिस्त्री जी चबूतरा तूटता क्यों है चबूतरा इसलिए टूटता अशारी है जिस पर गाय बैंस वैल बांदे जाते हैं और कप्रे भी बुले जाते हैं जिस तर्व मूंडे लगरी माटे हैं कप्रों पर इसलिए और तूटता है यह गाव वालों की भी अपनी जिम्मेदारी है कि अपने हैंड पंप को साफ सुत्रा रखें और उसका सही रख रखाव करें करेंक पली जाते हैं मिस्त्री जी, इस चबूत्रे के आसपस सीटे तो बिच गई हैं, पर ये गड़ा क्यों बनाया अपने? गड़ा ये साब सोकते का बनाया गया, जो क्या है पानी गंदा है, रुक्रो का जाता है, वो सोकने के लिए बनाया है. जो क्या पानी इसमान के सोक लेता है. तो कोई किसी खास इसका द्यान रखना पड़ता है? खास द्यान रखना पड़ता है, कम से कम 10 मिंट हैं, अच्छा. और ये छोटा गड़ा क्यों बनाओ है? छोटा गड़ा इसलिए बनाया जाता है, जो हेंट पम का जो खूला कवाड़ा ये रेत, मिट्टी इसमा आ जाती है चोटे गड़े में और इसके बाद साप पानी सोकते में जाता है. उच्छी क्या, सुकता हमारा, रामसा सुकता. ये हो गया एक आदर्श हेंट पम तैयार. धन्यवाद मिस्त्री जी. तो आएए इस पूरी प्रकरिया के चरणों को एक बाद फिर से देख लेते हैं. पहला कदम है सैनेटरी सील का लगना, जिसमें बोरवेल और केसिंग पाइप के बीच की खाली जगह को सिमेंट और बालू के मिश्रण से बंद किया जाता है, जो कि जमीन के 3 मीटर नीचे तक किया जाता है. अगला कदम है फांडेशन ब्लॉक बनाने का, जो कि 76 गुणा 76 सेंटिमीटर और 40 सेंटिमीटर गहरा होता है. इसको रोडी और सिमेंट के मसाले से भरा जाता है. फांडेशन ब्लॉक हैंड पंप को मजबूती प्रदान करता है और पानी को दूशित होने से भी बचाता है. फांडेशन ब्लॉक के बाद प्लाटफॉर्म बनाया जाता है जिसे चबूतरा भी कहते हैं. इसका साइज 1 मीटर 85 सेंटिमीटर का होता है और इसे भी रोडी और सिमेंट के मसाले से बनाया जाता है. प्लाटफॉर्म को मजबूत करने के लिए उसके चारूं तरफ ब्रिक लाइनिंग की जाती है जिसकी PCC की मोटाई 50 मिलिमीटर की होती है और उसके बाद बनाया जाता है सिल्ट कैचर और सोक पिट का गड़ा. इस सिल्ट कैचर में पानी के साथ जो छोटे पत्थर या मिट्टी के कण होते हैं वे नीचे जमा हो जाते हैं और पानी उपर से होता है साथ गुणा साथ सेंटिमीटर और सट सट दशमला पांच सेंटिमीटर गहरा तो देखा आपने हैंड पंप में स्वच्छता सुधार करने का सही तरीका उम्मीद करता हूं कि ये पूरी प्रक्रिया आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी और जल ही जीवन ह इस कहावत को सच साबित करने में पूरा सहयोग करेंगे आप लोग नमस्क्राइब